Ayodhya और Janakpur के संबंध पर नेपाली दूत का बड़ा बयान सामने आया है, जहां राम मंदिर पर भी बड़ा बयान दिया गया। बता दें कि Ayodhya में 22 जनवरी को प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। इसी कड़ी में बोलते हुए भारत के नेपाल के दूत डॉक्टर Shankar Prasad Sharma ने कहा कि नेपाल से कई लोग राम मंदिर उद्घाटन के लिए Ayodhya आएंगे। Ayodhya-Janakpur को sister city के रूप में स्थापित करने का प्रस्ताव भी है। बता दें कि Ayodhya-Janakpur के संबंध में उन्होंने कहा कि अब रिश्ते सुधर रहे हैं। दरअसल Ayodhya में राम मंदिर के साथ नेपाली लोगों के मजबूत पारंपरिक संबंध पर उन्होंने जोर दिया। भारत में नेपाल के राजदूत Shankar Prasad Sharma बोले कि प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए कई लोग Ayodhya आएंगे। उन्होंने Ayodhya-Janakpur को sister city के रूप में स्थापित करने के प्रस्ताव पर भी जोर दिया। और क्या कुछ कहा नेपाल के दूत ने, चलिए आपको सुनाते हैं उन्हीं की जुबानी।
अब नेपाल से तो पाँच छह लोग आकर वहाँ गिफ्ट देकर गए हैं राम मंदिर में। अभी हमारा वो बोल रहे थे कि हमारा ट्रेडिशन भी है, सो इसीलिए फिर दूसरा ये है कि Janakpur और Ayodhya का sister city बनने का भी एक प्रपोजल है। फिर मोदी जी ने एक हजार करोड़ दिए हैं जब वहाँ नेपाल गए थे, तो उसका भी प्लान बन रहा है। सो इसीलिए ये दोनों Ayodhya और Janakpur का कनेक्शन तो बहुत स्ट्रांग हो रहा है। और ये Ayodhya में जब राम मंदिर का इनाग्रेशन होगा, नेपाल से बहुत से बहुत लोग, लाखों लोग नेपाल, नेपाल से वहाँ विजिट करने आएंगे।
तो देखा आपने कि उन्होंने कहा कि नेपाल से बहुत सारे लोग पहले ही Ayodhya आ चुके हैं और कई उपहार दे चुके हैं। वो इसे अपनी परंपरा भी बताते हैं। Ayodhya-Janakpur को sister city के रूप में स्थापित करने का प्रस्ताव भी है। बता दें कि पीएम मोदी ने संबंधों को मजबूत करने के लिए 1000 करोड़ रुपए दिए हैं और जब राम मंदिर का उद्घाटन होगा तो नेपाल से कई लोग राम मंदिर के उद्घाटन के लिए Ayodhya आएंगे। उन्होंने चल रहे वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट की भी प्रशंसा की और कहा कि अन्य राज्यों को निवेश आकर्षित करने के लिए गुजरात का अनुसरण करने की जरूरत है। बता दें कि गुजरात में भारी निवेश आ रहा है। बताया गया कि राज्य व्यापार करने में आसानी और बुनियादी ढांचे के विकास में भी अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। अन्य राज्यों को गुजरात की नकल करनी होगी। यहां तक कि अन्य देश भी सोच रहे हैं कि निवेश आकर्षित करने के लिए गुजरात से क्या नकल की जा सकती है। दूत बता दें कि दूत ने यह भी कहा कि मंदिर के अधिकारियों के अनुसार ये समारोह 16 जनवरी से शुरू होकर सात दिनों की अवधि में आयोजित किया जाएगा। 22 जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के लिए तैयारियां जोरों पर हैं। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने 22 जनवरी को दोपहर में राम मंदिर के गर्भगृह में रामलला को विराजमान करने का निर्णय लिया है। फिलहाल नेपाली राजदूत पैच फिलहाल नेपाली दूत का ये कहना है कि नेपाल से कई लोग Ayodhya राम मंदिर में आएंगे और ये उनके लिए परंपरा है।